हेलो नमस्कार दोस्तों, फ्री डिजिटल स्टडी में आपका स्वागत है। आगे आप पढ़ने वाले हैं जो प्रश्नावली दो दशमलव दो पढ़ रहे थे, अध्याय दो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के बारे में पढ़ रहे थे, उसके हमने पंद्रह क्वेश्चन तक सॉल्व कर लिए थे। अब देखते हैं सोलहवां क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। तो सोलहवां क्वेश्चन दिया गया है साइन इनवर्स साइन दो पाई बटे तीन, और इसका आपको कहा गया है मान ज्ञात कीजिए। तो मान कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पे आपको लगता है दोनों चीज़ें काट दी जाएं तो आंसर बचेगा दो पाई बटे तीन। दो पाई बटे तीन का मतलब 120 बचा होगा। तो यहाँ पे जो 120 बचता है वो 120 गलत होगा, क्योंकि हमने पढ़ा है कि चूंकि हमें पता है कि साइन इनवर्स का मुख्य मान, साइन इनवर्स का मुख्य मान जो होता है वो प्लस नाइन्टी माइनस नाइन्टी दोनों के बीच होता है, माइनस नाइन्टी और प्लस नाइन्टी के बीच में होता है। इस वजह से आप यहाँ पे डायरेक्टली नहीं कह सकते कि जे और जे कट जाएंगे, बचा होगा टू पाई अपॉन थ्री, मतलब 120 जो गलत हो जाएगा क्योंकि 120 इसके अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है ना। इस वजह से आप क्या करोगे, साइन इनवर्स इस साइन को आप दो भागों में तोड़ लोगे। साइन जो टू पाई बाई थ्री है इसे आप दो भागों में ऐसा लिख सकते हो, ठीक है ना। इसे आप ऐसा तो लिख सकते हो पाई माइनस पाई बटे तीन, ऐसा बिल्कुल लिखा जा सकता है क्योंकि तीन एकम तीन में से एक घटाओगे दो पाई बटे तीन ही होगा। इसे आप ऐसा लिख सकते हो। आप देखिए सवाल आगे यदि हमने किया तो साइन इनवर्स और यहाँ पे साइन 180 माइनस थीटा, साइन 180 माइनस थीटा साइन थीटा के इक्वल होता है तो साइन थीटा ही आप लिख देते हो। अब दोनों साइन को आपस में काटा जा सकता है तो फिर आंसर हो जाएगा कितना, पाई बटे तीन, ठीक है ना। पाई बटे तीन बिल्कुल आपके इस अंतराल के बीच में आता है तो जे इसका मान हो जाएगा। इसी प्रकार से देखें सत्रहवां क्वेश्चन, टेन इनवर्स टेन तीन पाई बटे चार, तो यहाँ पे भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि टेन इनवर्स का मुख्य मान जो होता है, टेन इनवर्स का मुख्य मान कहाँ से कहाँ तक होता है, जीरो से माइनस नाइन्टी से लगा के प्लस नाइन्टी होता है, माइनस नाइन्टी से लगा के प्लस नाइन्टी होता है। जब इतना होता है तो आप डायरेक्टली ऐसा नहीं काट सकते, क्योंकि यदि डायरेक्टली काट दिया जाए तो आंसर आ जाएगा तीन पाई बटे चार। तीन पाई बटे चार मतलब एक सौ पैंतीस, और एक सौ पैंतीस आपके इस अंतराल में जब नहीं आता है तो आप ऐसा नहीं काट सकते। तो tan inverse tan three pi by four जो है इसे आप दो भागों में लिख लेते हो। तो दो भागों में कैसे लिखना है, जैसा हमने पिछले सवाल में लिखा था कि पाई माइनस पाई बटे चार इसमें आप लिख सकते हो, क्योंकि चार में से एक पाई घटाओगे तीन पाई बटे चार जहाँ की तहाँ आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसा करने से क्या होगा, टेन इनवर्स यहाँ टेन एक सौ अस्सी माइनस थीटा और टेन एक सौ अस्सी माइनस थीटा यदि आप करते हो तो यहाँ पे आता है माइनस का टेन थीटा आता है तो माइनस लिख देते हो, माइनस का टेन थीटा आ जाता है तो माइनस का टेन थीटा आप लिख सकते हो, माइनस का टेन थीटा, क्योंकि टेन एक सौ अस्सी माइनस थीटा किया जाए तो माइनस का टेन थीटा आता है। अब टेन से टेन यदि आप काट देते हो तो माइनस बचा होगा माइनस का पाई बटे चार, यही आपका आंसर आ जाता है। यहाँ पे जे बस ध्यान रखना, टेन एक सौ अस्सी माइनस थीटा माइनस का टेन थीटा होता है, टेन से टेन काट दिए जाएं तो माइनस का पाई बटे चार बचा होगा आंसर। फिर देखते हैं अगला सवाल जो अठारहवां क्वेश्चन दिया गया है। यदि हम इसकी बात करें तो यहाँ पे आप ऐसा बिल्कुल कर सकते हैं, टेन यहाँ पे लिखा है, यहाँ साइन इनवर्स तीन बटे पाँच, कॉट इनवर्स तीन बटे दो लिखा है। तो अब इन दोनों को तो आप जोड़ नहीं सकते हो क्योंकि जोड़ने का दोनों के पास फार्मूला नहीं है। लेकिन यदि आप ऐसा करें कि यहाँ पे जो साइन है इस साइन को टेन में चेंज कर लें और यहाँ पे इस कॉट को भी टेन में चेंज कर लें तो ज़रूर आप इन दोनों टेनों को जोड़ सकते हैं। तो इस साइन को टेन में चेंज कर लेते हैं, कॉट को भी टेन में। कॉट को तो आराम से कर सकते हो क्योंकि कॉट टेन का उल्टा होता है, इसलिए पलटना बस होगा। बस इसे कैसे चेंज करना है, ये तो कॉट टेन का उल्टा होता है, पलट के आप बना सकते हो। लेकिन इसे यदि चेंज किया जाए तो यदि आप एक समकोण त्रिभुज देखें तो समकोण त्रिभुज में कॉट दिया गया है, साइन दिया गया है, टेन में चेंज कर रहे हो। साइन का मतलब लंब बटे कर्ण है, तो लंब बटे कर्ण हो जाएगा। पाइथागोरस प्रमेय से आधार निकालोगे चार। अब आप बदलना चाह रहे टेन में, टेन होता है लंब बटे आधार मतलब तीन बटे चार, तो यहाँ पे टेन में बदला तो तीन बटे चार। अभी लिखा था लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, लेकिन आधार जैसे ही आ गया तो तीन बटे चार, लंब बटे आधार तीन बटे चार। और ऐसा करने से क्या होगा, अब आप इन दोनों टेनों को जोड़ सकते हैं। दो टेन इनवर्स को जोड़ने का फार्मूला हमने पिछले कई सवालों में पढ़ा है कि दोनों का योगफल करते हैं एक्स प्लस वाई बटे वन माइनस एक्स वाई कर देते हैं, यहाँ पे वन माइनस एक्स वाई। और इसे यदि आप सॉल्व और करते चलते हैं तो यहाँ पे मिल जाता है टेन और यहाँ पे टेन इनवर्स। और यदि आप सॉल्व करेंगे चार तीन का एलसीएम बारह ऊपर भी और नीचे भी, तो तीन त्रिका नौ हो जाएगा प्लस चार दूनी आठ हो जाएगा और यहाँ पे तीन चौके बारह एकम बारह हो जाएगा, माइनस का तीन दूनी छः हो जाएगा। और आगे यदि आप सॉल्व करते गए तो यहाँ पे मिल जाता है आपको टेन, टेन इनवर्स सत्रह बटे छः मिल जाता है। और टेन इनवर्स से टेन काट सकते हो तो आंसर हो जाएगा सत्रह बटे छः हो जाएगा आंसर।
देखते हैं अगले विकल्पीय क्वेश्चन है उन्नीस बीस इक्कीस काट दिया जाए तो बचा होगा सेवन पाई बाई सिक्स। लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि कॉस का जो मुख्य मान होता है वो जीरो से लगा के पाई होना चाहिए और जीरो से पाई होना चाहिए, लेकिन कॉस से कॉस काटा तो सेवन पाई बाई सिक्स ये तो दो सौ दस आ गया और 210 तो इसके अंतर्गत होगा नहीं, इस वजह से डायरेक्टली आप नहीं काट सकते हो। फिर आपको क्या करना होगा, सवाल को जैसा हम पिछले सवालों जैसा करते थे वैसा ही करेंगे। कॉस इनवर्स और जो भी अंदर का कॉस है सेवन पाई बाई सिक्स को आप दो भागों में तोड़ लेते हैं। क्योंकि ऊपर की संख्या बड़ी है इस वजह से एक बार ज़्यादा भाग दे सकते हो आप, छः का भाग सात में एक बार जाता है, लेकिन आप दो बार दे के दो भागों में तोड़ते हो तो कॉस टू पाई माइनस यहाँ पे आप करोगे तो पाँच पाई बटे छः करना होगा, क्योंकि छः दूनी बारह में से पाँच घटाओगे सात बचे होंगे, तो आपको बस दो भाग यहाँ पे तोड़ने हैं, ठीक है ना। और ध्यान देना जब ऊपर की संख्या बड़ी होती है, छः का सात में एक बार जा रहा, लेकिन आप दो बार दोगे, ठीक है, दो बार देते हो और फिर छः दूनी बारह होगा, आप कितने घटाए जाएंगे, सात बचे पाँच ही घटाने होंगे। ऐसा करने पे क्या होगा, कॉस इनवर्स, अब यहाँ कॉस 360 माइनस थीटा, कॉस 360 माइनस थीटा जो होता है वो कॉस थीटा के इक्वल ही होता है। तो अब आप कॉस से कॉस काट सकते हो। अब आपका जो आंसर बचा होगा पाँच पाई बटे छः, मतलब डेढ़ सौ अंश बिल्कुल मान्य किया जा सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं अगले सवाल की यदि हम बात करें, बीसवां सवाल क्या है, तो बीसवें सवाल में यदि देखा जाए तो यहाँ पे बताया गया है साइन पाई बटे तीन। तो हमने देखिए साइन पाई बटे तीन लिखा है यहाँ पे, और बाकी देखते हैं माइनस चिन्ह है। अब साइन में वन बाई टू, साइन में वन बाई टू जो होता है वो तो तीस का मान होता है, साइन तीस का मान, लेकिन साइन का भी आपको पता होना चाहिए कि माइनस नाइन्टी से लगा के प्लस नाइन्टी के बीच में होना चाहिए साइन का मान, ठीक है। साइन का मान माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी मतलब एक बटे दो जो है साइन तीस का तो होता नहीं है, तो माइनस तीस का होगा फिर, क्योंकि नब्बे से ज़्यादा तो आप जा ही नहीं सकते हो। जब प्लस तीस का नहीं है तो माइनस तीस का होगा, इसलिए हम क्या करते हैं, जे जाकेता लिखा माइनस भी जाकेता लिखा, और माइनस वन बाई टू जो है वो कितने का मान होगा, माइनस तीस का मान होगा। तो हमने इसमें माइनस तीस लिखा है, इसकी जगह माइनस का तीस लिखा है, ठीक है ना, माइनस तीस। तो जा साइन पाई बटे तीन लिखा, और जे जो है कितने का मान है, माइनस और माइनस पाई बटे सिक्स का मान है, ठीक है, माइनस तीस लिखा, डबल माइनस है, डबल माइनस क्या बना देगा अब, प्लस बना देगा, तो यहाँ पे प्लस बन जाएंगे पाई बटे तीन प्लस पाई बटे छः बन जाएंगे, और पाई बटे तीन होता है साठ, तीस जोड़ दो तो साइन नब्बे हो जाते हैं, और साइन नब्बे का मान जो होता है वो कितना होता है, वन होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर का आंसर करेक्ट हो जाएगा कि साइन नब्बे का मान कितना होता है, वन होता है।
अब देखिए इक्कीसवें सवाल की यदि हम बात करें, टेन इनवर्स करनी तीन दिया गया है, टेन इनवर्स करनी तीन माइनस दिया गया था कि कॉट में माइनस करनी तीन दिया गया है। अब ये कितने का मान होता है आपको ज्ञात करना है। तो टेन में करनी तीन तो आप कह सकते हैं साठ का मान होता है, साठ लिख दीजिए, माइनस चिन्ह लगाइए, और कॉट में माइनस करनी तीन कितने का मान होता है, तो कॉट की लिमिट आपको पता होगी कि जीरो से लगा के एक सौ अस्सी होती है कॉट की लिमिट, मतलब यहाँ कॉट जे तीस का होता है, यदि प्लस के करनी तीन होते, प्लस के करनी तीन होते तो कॉट तीस का होता, अन्यथा जे है कॉट कितने का एक सौ पचास का मान है। तो यहाँ पे आप एक सौ पचास लिख सकते हो, और यदि साठ में से आप एक सौ पचास घटाते हो तो माइनस का नब्बे बचता है, मतलब माइनस का पाई बाई टू इसका आंसर होगा, बी नंबर का करेक्ट हो जाएगा, माइनस का नब्बे मतलब माइनस पाई बाई टू, क्योंकि जे साठ का मान है, और कॉट में माइनस करनी तीन एक सौ पचास का मान होता है, साठ में से एक सौ पचास घटाओ तो माइनस नब्बे मतलब माइनस का pi by two correct answer हो जाएगा।